सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में मेरा नाम है शालिनी और अभी आप देख रहे हैं न्यूटिशन ग्यान दोस्तों आडू एक व्यापक रूप से लोक्त्रिय स्वादिस्ट और रजदार फल है आडू की खेती सबसे पहले चीन में की गई थी लेकिन आडू अब पूरी दुनिया में उगाया जाता है स्वादिस्ट होने के अलावा या फल विटामिन्स, खनिच, एंटी ऑक्सिडेंट और विबिन अन्यरासाइनिक सामागरी का एक सम्रिद स्रोत भी है भारत में आडू की खेती हिमाचल प्रदेश, कश्मीर और उत्राखण में की जाती है आडू लाल या सफेद पीले रंके होते हैं और इनका गुदा सफेद या हलका पीला होता है तो आईए जानते हैं आडू खाने के मुख्य फाइदों के बारे में नमबर एक आखो को स्वस्त रखे बीटा कैरोटीन आखो के स्वास्ते के लिए जिम्मेदार है और आडू में इस एंटियोक्सिडेंट की अच्छी मात्रा होती है नमबर दो तवचा के लिए आडू विटामिन A और C का बड़ा शोत है जो तवचा के स्वास्ते के लिए बेहर जरूरी है विटामिन A तवचा को नमी प्रदान करता है जिससे तवचा की बनावट में सुधार होता है जिससे तवचा नरम और कोमल हो जाती है नमबर तीन वजन कम करे आडू फैट रहित होते हैं और इनमें केवल औसितन 68 कैलोरी होती है यदि आप वजन घटाने के मिशन पर है तो डेली संसाधित स्नैक्स की वज़ाए आडू का सेवन शुरू कर दीजिए नमबर चार कैंसर सेल की व्रिधी रोके आडू एंटियोक्सिडेंट से सम्रिद होते हैं जो कैंसर सेल की व्रिधी को रोकने में मदद करते हैं फेफडे, कोलन और मौखी कैंसर के खिलाफ सरीर की रक्षा के लिए आडू विसेश रूप से जाने जाते हैं नमबर पांच कोलेस्टरॉल को नियंतरित रखे नियमित आधार पर आडू खाने से उच कोलेस्टरॉल और इसकी समस्या को नियंतरित करने में मदद मिल सकती है जिससे डाइबेटीज और हिर्दय रोक पैदा होता है ऐसा इसलिए क्योंकि आडू में फिनॉलिक योगिक होते हैं जो कम घनत्व वाले लीपो प्रोटीन या LDL कॉलेस्टरॉल के आक्सिकरण को रोकते हैं नमबर छे हिर्दय के लिए आडू में मौजूद एंटी ऑक्सिडेंट आपके हिर्दय को मुक्त करने वाले कणू को नस्ट करके आपके हिर्दय को लाब देते हैं आडू में अन्य पूशक तत्व भी होते हैं जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करके हिर्दय तक रक्त के प्रवा में विर्दी से भीर्दय स्वास्ते को बढ़ावा देते हैं नमबर साथ पाचन के लिए आडू अपनी उच फाइबर और पोटेशयम सामागरी के कारण आपके विर्दांत्र गुर्दे, पेट और लीवर से विशाक्त पदार्थ को सुध करने में मदद करता है आडू पाचन तंत्र के लिए आसान होते हैं और आमतार पर इनके सेवन से पेट की परिशानी नहीं होती है नमबर आठ रक्त चाप को कम करें एक बड़े आडू में पोटेशियम की उच्च मात्रा और बहुत कम सोडियम होता है जो आपको स्वस्त रक्त चाप को बनाए रखने में मदद करता है नमबर नौ एनिमिया में उपियोगी है स्वास्ते विशेशग्यों का सुझाव है कि आडू जैसे आईरन से सम्रिद दिखाद्य पदार्थ का अपने आहार में सेवन बढ़ाना चाहिए आईरन से हीमोगलोबिन के उतपादन में व्रिधी करने में मदद मिलती है जिसे एनिमिया को रोका जा सकता है गर्भावस्ता में उपियोगी है गर्भावस्ता के दौरान विटामिन सी, बच्चे के हड्डियों, दातों और तवचा, बान स्पेशियों और रक्त वाहिकाओं में संयोजी उत्तक के रूप में मदद करने के लिए आवशक है ग्यारा, कबज में राहत दिलाए यदि आप इस फल को इसकी तवचा के साथ खाते हैं, तो आपको सबसे ज़्यादा फाइदा मिलेगा, जिसमें फाइबर की बहुत बड़ी मात्रा है, जिससे आपकी कबज की समस्या में मदद मिलती है नमबर बारा, गठिया का इलाज करे आडू में मौझूद उच्च विटामिन A भी गठिया के इलाज में मदद करता है आडू में रेचक प्रभावी होता है, जो सूजन को कम करने में मदद करता है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल हेर्थ जागरन को सब्सक्राइब कर लीजिए फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहिए और खुश रहिए धन्यवाद